दोस्तों आज के इस वीडियो के माध्यम से एक और न्यू अपडेट, एक और न्यू जानकारी आप लोग के देने के लिए मैं आ चुका हूं। मेरे प्यारे साथियों, आप लोग इस वीडियो को गौर से देखिएगा। बिहार तकनीकी सेवा आयोग के अंतर्गत x ray technician, OT technician, ECG, ये तीनों पोस्टों के वैकेंसी आए हुए हैं। अब इन सारे के लिए काउंसलिंग होना है। अब काउंसलिंग कब होंगे इसके रिगार्डिंग आप लोग बहुत ही ज़्यादा पूछ रहे थे, बहुत ही ज़्यादा व्हाट्सएप पर मैसेज आ रहा है, कॉल आ रहा है। साथ ही दोस्तों इसमें कितने कैंडिडेटों को बुलाया जाएगा काउंसलिंग में, ये भी आप लोग को जानकारी देना है। ऑफिशियल टाइप की जानकारी अपडेट है, हम आपको पूरी डिटेल्स जानकारी बताते हैं। तो चलिए हम आपको और वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और चलते हैं इस नोटिफिकेशन की तरफ। मेरे प्यारे साथियों, सबसे पहले मैं आप सभी भाइयों को बता दूं, जिन भी मेरे प्यारे साथियों, दोस्तों, भाई, ब्रदर, सिस्टर के पास मेरा मोबाइल नंबर है, कृपया करके वो फ़ोन ना करें, मैसेज कर दे व्हाट्सएप पर। आपको हो सके तो टाइम मिलते ही आपको वहाँ पर रिप्लाई दे दिया जाएगा। फ़ोन करने पर पूरा यहाँ पर व्यस्तता आ जाती है, तंग आ जाते हैं, क्योंकि इतना सारे लोग एक साथ कॉल करिएगा तो आप लोग खुद समझ सकते हैं कि फ़ोन रिसीव कैसे कर पाऊँगा अगर इतना कॉल आएगा तो। इसलिए मैसेज करिएगा तो मैं भी आपको टाइम मिलते ही आंसर का रिप्लाई मिल सकता है। वैसे कमेंट करिए, वीडियो देखते रहिए, सारा जानकारी आपको टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे, कुछ पूछने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। मैं जानता हूँ आपके प्रश्न क्या होंगे, मैं उसका वीडियो अपडेट करते ही रहता हूँ। चलिए काउंसलिंग के लिए मैं बात करता हूँ। मेरे प्यारे साथियों, आपको मैं बता दूँ, कल के डेट में एक वीडियो मैंने अपलोड किया था जिसमें हम आपको बताए थे एएनएम की काउंसलिंग के बारे में, और उसमें जो एएनएम की काउंसलिंग है वो आपको जुलाई से अगस्त के बीच में काउंसलिंग की बातें वहाँ पर कही गई है, है ना। जुलाई से अगस्त के बीच में काउंसलिंग की, किसका, तो एएनएम का। लेकिन आप सारे कैंडिडेटों को मैं बता देता हूँ, जो भी कैंडिडेट ओटी वाले हैं या फिर वो ईसीजी वाले कैंडिडेट हैं या फिर वो एक्सरे वाले कैंडिडेट हैं, ये तीन ऐसे जो एप्लीकेशन फॉर्म है, इन तीनों कैंडिडेट को मैं जानकारी दे देना चाहूँगा यहाँ से कि आप तीनों लोग परेशान ना हो। जब भी एएनएम की काउंसलिंग होगा उससे पहले ओटी के, ईसीजी के, एक्सरे का काउंसलिंग होगा, उसके बाद ही एएनएम का काउंसलिंग होगा। तो अब आप लोग यहाँ से समझ सकते हैं, अगर एएनएम की काउंसलिंग जुलाई या अगस्त महीने में होंगे तो आप लोग को काउंसलिंग इससे पहले हो जाएंगे, यानी कि इससे सीधी उम्मीद लगा सकते हैं आप लोग कि आप लोग की जो काउंसलिंग है वो अप्रैल के बाद है ना, अप्रैल मई के बाद आप अप्रैल मई में आप लोग को काउंसलिंग हो जाएंगे, उसके बाद ही जून जुलाई में इन लोगों को काउंसलिंग होना है। इसलिए आप लोग घबराइए नहीं, वो लोग के काउंसलिंग से पहले होंगे, यानी कि अप्रैल मई तक आप लोग यहाँ पर संभावित रख सकते हैं। काउंसलिंग में कितने लोगों को बुलाए जाएंगे, तो जितना आप लोग को सीट है उसका तिगुना कर दीजिएगा, उतने ही कैंडिडेटों को बुलाए जाएंगे। जैसे कि मान लीजिए कि एक वैकेंसी में एक हज़ार प्लस कुछ सीट है, हमने देखे हैं, एग्जैक्ट याद नहीं है, तो इसका तिगुना करेगा तो कितना हो गया, तीन हज़ार हो गया, यानी कि तीन हज़ार कैंडिडेटों को बुलाए जाएंगे। यानी कि जितनी सीट है उसका तिगुना कैंडिडेटों को काउंसलिंग में बुलाए जाएंगे। आप लोग को घबराने की जरूरत नहीं है किसी भी तरीके से। काउंसलिंग के रिगार्डिंग आप लोग अपडेट समझ गए, एएनएम से पहले काउंसलिंग होगा और एएनएम की काउंसलिंग का अपडेट अगर जून जुलाई है तो उससे पहले आप लोग के काउंसलिंग होंगे। एएनएम के लिए अगले महीने से स्क्रूटनी किया जाएगा, यानी कि फॉर्म को देखा जाएगा। चूँकि एएनएम की संख्या ज़्यादा है तो उसमें टाइम लगेंगे, लेकिन आप लोग को नंबर ऑफ वैकेंसी कम है, स्टूडेंट फॉर्म जो भरे हैं उसकी भी संख्या कम है, इसलिए आप लोग जितने भी ओटी वाले हैं या फिर ईसीजी वाले हैं यहाँ पर, या फिर आप लोग एक्सरे वाले हैं, इन लोगों के लिए भी आप लोग के जो फॉर्म की प्रक्रिया है, छटनी का, स्क्रूटनी का, सारे चीज़ भी आप लोग को अगले महीने से ही शुरू होंगे। तो इसलिए आप लोग को बिल्कुल रूप से नहीं घबराना है। जल्दी से ट्विटर की काउंसलिंग हो जाए, बाकी O T E C G x ray को एक साथ काउंसलिंग लिस्ट निकल जाएंगे, आप लोग एक साथ देख लीजिएगा, आप लोग को सारे प्रोसेस होंगे। तो अब आप लोग समझ गए। अब आप लोग को जो दिक्कत होगा कमेंट करिएगा, कॉल नहीं करिएगा, कोशिश करिएगा कॉल नहीं करने का, मैसेज करिएगा, टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ जाइए, वहाँ से प्रश्न पूछिएगा, सारे डाउट क्लियर होगा। टेलीग्राम ग्रुप में सीनियर सर लोग भी जुड़े हुए हैं, वो लोग भी आप लोग को मदद करेंगे आपके जवाब देने में, तो वहाँ पर जुड़ेंगे तो बेहतर होगा। चलिए इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। Thank you.